दोस्तों आज की एस वीडियो में हम comparison करेंगे वीवो V30E 5G smartphone को वीवो T2 Pro 5G smartphone के साथ में और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन के डिस्पले ही तो आपको बता दो कि दोनों फोन्स के अंदर हमें 6.7-8 इंचिस की Full HD Plus Curved AMOLED डिस्पले दी गई है जो की 120Hz के refresh rate का spot करती है यानि कि दोस्तो डिस्पले आपर भाई content watching के साथ तो दोनों स्मार्टफोन के एकदम बढ़िया वाली है क्योंकि दोनों फोन्स के अंदर हमें curved AMOLED पैनल मिल रहा भी अच्छी बात है एकदम बढ़िया वाली content watching आपको करवा देगा और operating system के अगर हम बात करें तो V30E यहाँ पर out of the box and out 14 के साथ में आते है जो कि fun touch 14 पर based है वहीं दूसरी तरफ T2 Pro यहाँ पर out of the box and out 13 के साथ में आते है जो कि fun touch 13 पर based है यानि कि दोस्तो latest operating system और latest UI दोनों ही मामलों में आपर Vivo V30E स्मार्टफोन ही winner है और chipset के अगर हम बा Dimensity 7200 5G chipset दिया गया है जो कि 4 nanometer technology पर based है देखिए दोस्तो day to day performance और gaming के मामलों में आपर दोनों chipset बढ़िया है लेकिन अर gaming बिल्कुली बढ़िया वाली अगर आपको करनी है ना तब आप यहाँ पर definitely T2 Pro की तरफ ही जरूर से जाईए क्योंकि इस phone के अंदर हमें Dimensity 7200 मिल आपको जादा Antutu score वाला भी smartphone चाहिए ना बई definitely T2 Pro की तरफ ही जरूर से जाईए और यार अगर आप इन दोनों phones मेरे किसी वाल कोई buy करना चाते है ना तो link मैंने नीचे description में दे दिया वहाँ से जाकर आप इनने buy कर सकते हैं और अब बार यह आती है भी back camera setup की तो दोनों phones देखिए दोस्तों T2 Pro का जो main camera 64MP का बढ़िया detailing के साथ में आपकी photos क्लिक कर देगा कोई दिक्कत नहीं आएगी लेकिन अगर मुझे इन दोनों में से किसी एक को चूज कर रहा है ना एकदम बढ़िया optimized photo के साफ से हो natural detailing वाली photos के साफ से तब मैं यहां पर definitely V30E की तरफ ही जरूर से जाना चाहूंगा क्योंकि यह जो इसका main camera ना 50MP का बढ़िया तरीके से optimize किया गया है जो कि एकदम जबरदा detailing के साथ में आपकी photos क्लिक कर देगा और साथ ही यहां पर हमें 8MP का ultra wide camera मिल रहा भी अच्छी बात है लेकिन T2 Pro की तरफ ने कि इस तरफ 2MP का depth camera देखे बाई कामी मुकादिया और depth camera बाई सिर्फ useless है उसका कोई फाइदा नहीं है वीवो वाले भी scheme में चलने लग गये आज कल और दोस्तों अगर हम बात करें maximum video recording की तो दोनों phones के back camera से maximum 4K तक video recording कर सकते हैं साथ ही video stabilization के लिए दोनों smart phones OIS plus EIS technology को भी support करते हैं और अब बार याती बाई front camera की तो V30E के front में हमें 50MP का selfie camera दिया गया जिसे हम 4K तक video recording कर सकते हैं वही दूसरी तरफ T2 Pro के front में 16MP का selfie camera दिया गया जिसे हम 1080p तक video recording कर सकते हैं देखिए दोस्तों वीवो T2 Pro का front camera अच्छी detailing के साथ में आपकी selfie photos क्लिक कर देगा कोई दिक्कत नहीं आएगी लेक जाईए और battery department के अगर हम बात करें तो Vivo V30E यहाँ पर 5500 mAh की battery के साथ में आते हैं जो कि 44W की fast charging को support करते हैं वहीं दूसरी तरफ T2 Pro यहाँ पर 400 mAh की battery के साथ में आते हैं जो कि 66W की fast charging को support करते हैं देखिए दोस्तों आपको बड़ी battery के साब से smartphone लेना तब आप यहाँ यहाँ पर definitely Vivo V30E की तरफ ही जरूर से जाईए लेकिन fast charging अगर आपको ज़्यादा चाहिए ना भई तब आप यहाँ पर definitely T2 Pro की तरफ ही जरूर से जाईए लेकिन इस phone के अंदर हमें सही म्यार ज़्यादा ही कम battery दीगए यह सरफ 1600 mAh की यह भी एक reality बात है और network connectivity के लिए द 2.5 mm jack हमें दोनों phones में किसी में भी नहीं दिया गया और साथ ही दोस्तों दोनों phones के रफ सिंगल स्पीकर की साथ में आते हैं और security के लिए में दोनों phones के अंदर under display fingerprint sensor प्लस face unlock भी देखने को मिल जाता है और अब last में हम बात करते हैं दोनों phones की pricing की तो आपको बता दो कि V30E smartphone के 8 plus 108GB variant की pricing है 27,000 पर वहीं दूसतरे तरफ T2 Pro smartphone के 8 plus 108GB variant की pricing है 24,000 पर और अगर मैं यहाँ पर अपना point of है दोना भी इन दोनों smartphone के लिए तो देखिए दोस्तों वैसे तो यहाँ पर दोनों smartphone भाई एकदम बड़ी हैं लेकिन फिर भी अर अगर आपकी camera main priority है ना तब आप